मोहरम पर जंडा लगाने को लेकर भारी बवाल दो पक्सों के बीच हुई जमकर पत्थरबाजी कई पुलिस कर्मी हुए घायल जिले के मभी थाना चेत्र के सिब्धारा इस्तित बाजार समीती के चोक पर मोहरम में जंडा लगाने को लेकर दो पक्सों के बीच विवाद हो गया देखते ही देखते पूरा चेत्र रण भूमी में तब्दिल हो गया एक पक्स ने दूसरे पक्स पर पत्तरबाजी सुरू कर दी जिसे देख दूसरे पक्स के लोग भी पत्तरबाजी करने लगे जिसमें आदेदर्धन से ज्यादा पुलिस कर्मी को भी चोटे आई हैं वहीं पत्रवाजी की घटना में सड़क के किनारे खड़े कई वाहन भी छती गिरस्त हो गए हैं घटना की सूचना मिलते हैं अगर पुलिस अदिक्सक के नित्रतों में भारी संख्या में पुलिस बल मोके पर पहुँच कर इस्तिती को नियंत्रित किया मामले की घंबीरता को देखते हुए जिलादिकारी राजीव रोसन और स्स्प अवकास कुमार खुद घटना इस्तल पर पहुँच कर मोनिटरिंग कर रहे हैं मोके पर पहुँचे वरियब पुलिस अदिक्सक अवकास कुमार ने कहा कि सिवधारा में मोर्रम का जंडा लगाने को लेकर दो पक्सों में विवाद हुआ है सूचना मिलने पर ततकाल नगरपुलिस अदिक्सक SDPO सहित निकटतम सभी थाने को घटना इस्तल पर भेजा गया वहीं उन्होंने कहा कि नगरपुलिस अदिक्सक मोके पर सांती समीती के लोगों के साथ बैठक कर ही रहे थे कि कुछ असमाजिक तत्वों के द्वारा बैठक भंग कर उबद्रुग किया जाने लगा देखते ही देखते दोनों पक्सों के बीच पत्थरबाजी सुरू हो गई लेकिन अभी तक चोटिल होने या किसी के सामान के नुक्सान होने की कोई सूचनान नहीं है इस्तिदी फिलाल नियंतरण में बताई जा रही है वहीं पुलिस अदिक्सा कावकास कुमार ने का कि हम लोग अभी सीसी टीवी फुटेज और कैमरों के फुटेज की मदद से असमाजिक तत्वों की पहचान कर रहे हैं इस घटना में मबी थाना के पुरभारी थान अदिक्स को थोड़ी चोटे लगी है वहीं उन्होंने का कि जिस जगह जंडा लगाने को लेकर विवाद हुआ है वैसा नहीं होना चाहिए जंडा लगाने से किसी की भावनाहत नहीं होती है उबद्रवियों की पहचान की जा रही है यहाँ पर पहले भी राम नमवी के मोके पर भी जंडा लगाने को लेकर विवाद हुआ था जिसे सुलजा लिया गया था हम लोग मामले की अनुसदनान कर रहे हैं और दोस्यों की खिलाफ कड़ी से कड़ी कारेवाई करेंगे